तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल राजस्थान ज्ञान में। तो दोस्तों आज डेट तो कितनी है, आज है ट्वेंटी थर्ड अप्रैल, लेकिन ये भाई हैं, इनका देखिए आप खुद ही एड्रेस देख लीजिए, Manoj Choudhary ji हैं, हनुमानगढ़ भादरा से हैं। सिक्सटीन अप्रैल को इनका इंटरव्यू था, पौने दस से सवा ग्यारह के लगभग, मतलब बीस पच्चीस मिनट इनका इंटरव्यू चला और मंजू शर्मा मैडम के ही बोर्ड में था। तो सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि कल परसों का जो मैंने वीडियो डाला था ना, मैंने कैसे की इंटरव्यू की तैयारी, तो उसमें मैंने कहा था कि मेरे पास अभी पूरी टीम नहीं है, तो जो लोग हेल्प करना चाहे वो मुझसे मेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और मुझे यकीन नहीं हुआ कि सच में दो तीन लोगों ने आप में से कांटेक्ट किया है कि वो असिस्टेंट देने के लिए तैयार हैं। तो thank you so much. Channel को आप सब लोग इतना प्यार कर रहे हो, इतना मतलब सपोर्ट कर रहे हो, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और कई मेल ऐसे भी आए जिसमें मतलब आप लोगों ने आधा आभार जताया है और बहुत अच्छा लगा सुन के कि मतलब आप सब लोग जितने भी मेरे पास पर्सनल मेल आए हैं जिसमें आप सब लोग बोल रहे हो कि मेरे वीडियोस ने आपके बहुत सारी हेल्प की। तो दोस्तों मेरा यहाँ पे ऐसे मतलब चैनल का भी ऐसा कोई मकसद नहीं था, मैंने इसलिए चैनल बनाया ही नहीं था पहली बात तो इंटरव्यू के लिए, क्योंकि मैं तो खुद ही प्रिपरेशन कर रही थी। लेकिन जब मेरे पास क्वेश्चन आने लगे और मुझे लगा कि बहुत फ़ायदा हो रहा है, तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि शायद चलो मैं तो इस ग्रुप पे हूँ या फिर मैं चलो जयपुर में भी हूँ तो मुझे बहुत सारी जगह से मदद मिल जाती है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो जॉब में हैं, दूर हैं, उनको ये सारी चीज़ें नहीं मिल पाती हैं। कई लोग तो आरपीएससी के बाहर तक खड़े रहते हैं क्वेश्चन पूछने के लिए, है ना। तो इस बार वो रिवाज भी कम हो गया जब से मैंने स्टार्ट किए हैं क्वेश्चन ऑनलाइन प्रोवाइड करवाना। मेरे जैसे बहुत सारे चैनल और भी बन गए हैं जो ऑनलाइन प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो मैं जब इंटरव्यू देने गई आरपीएससी के बाहर कोई नहीं था, क्योंकि ऑनलाइन क्वेश्चन मिल रहे हैं। तो मुझे लगा दोस्तों ऑफ कोर्स ये सीधी सी बात है कि कंपटीशन टफ होगा, क्योंकि सब लोगों को पता चल जाएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। लेकिन एक और बात है कि कंपटीशन तो टफ या फिर जिसका सिलेक्शन लिखा है, जिसने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, उनका तो वैसे भी होना है। तो ज़रूर कि अगर सौ दो सौ बच्चों तक पहुंच रहे हैं तो हज़ार तक क्यों नहीं पहुंचे, दो हज़ार तक क्यों नहीं पहुंचे, सबको मदद मिलनी चाहिए ना। तो मैंने तो एक ऐसे ही स्टार्ट किया की थी एक मुहिम कि भाई सब लोगों तक मैं पहुंचाऊं अगर कोई इंटरेस्ट हो तो। और मतलब बहुत सारे लोगों ने, आप लोगों ने सपोर्ट किया, तो फिर मैंने सारे क्वेश्चन, इवन मेरा इंटरव्यू था फिफ्टींथ को, तो मैंने फोर्टीनथ को भी वीडियो अपलोड किया है। आप यकीन नहीं करोगे, बहुत घबराहट होती है दो तीन दिन पहले तो इंटरव्यू के, लेकिन मैंने कि ठीक है मेरे साथ और भी लोगों का इंटरव्यू होगा तो पता चलना चाहिए कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो मैंने अपनी घबराहट को परे रख के इंटरव्यू अपलोड किए थे सारे। तो दोस्तों आप में से ही बहुत सारे लोगों ने मुझे मतलब जैसे मेल किया था तो इसमें जो Manoj Choudhary ji हैं, इन्होंने अपना पूरा एक्सपीरियंस लिख के भेजा और thank you भी इन्होंने बोला था कि मैं मेरे वीडियोस ने इनको बहुत मदद करी है। तो Manoj Chaudhary ji thank you so much video देखने के लिए। और आपका इंटरव्यू पढ़ के मुझे ऐसा लगा कि बड़ा ही शानदार इंटरव्यू हुआ है और मतलब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहले इनका इंटरव्यू देख लेते हैं, बाकी बातें अपन बाद में करेंगे। तो वर्तमान में दोस्तों ये जॉब कर रहे हैं वाणिज्यिक कर विभाग नौहर हनुमानगढ़ में ही। सबसे पहले इनसे पूछा गया कि आपने सेकेंडरी 2006 में करी है तो उन्होंने कहा हाँ जी सर। तो फिर उन्होंने कहा कि कहाँ से करी है सेकेंडरी, फिर उन्होंने स्कूल का नाम बताया और ज़िले के साथ इन्होंने वो ट्रिक अपनाई जानबूझ के <laughs> ज़िले का नाम इन्होंने बोला है तो ज़िले के साथ कि ये चाहते हैं कि ज़िले से क्वेश्चन आए कि अपन सभी चाहते हैं क्योंकि हम सबने अपना ज़िला अच्छे से तैयार किया है तो हम चाह रहे हैं कि वो हमें ज़िले से भी चार पाँच क्वेश्चन पूछ ही ले, तो इन्होंने वही ट्रिक अपनाई है। फिर 2008 में आपने क्या किया तो इन्होंने बोला ट्वेल्थ किया। फिर इन्होंने कहा कि कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया, ट्वेल्थ कहाँ से की, तो इन्होंने स्कूल का नाम, जगह और ज़िले के साथ बताया। ये ट्रिक आप लोग भी अपना सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके ज़िले में से आपको पूछा जाए, और इनकी ये ट्रिक बाकायदा काम भी करी है, है ना। फिर इनसे पूछा गया अच्छा ग्रेजुएशन कहाँ से की, तो इन्होंने वही कॉलेज का नाम जगह के साथ बताया। फिर उन्होंने बोला विषय का नाम बताइए, तो इन्होंने बताया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इन्होंने बीटेक करी है। तो वर्तमान में आप क्या काम कर रहे हो, तो वर्तमान में इन्होंने विभाग का नाम व पदस्थापन के साथ विभाग का नया नाम स्टेट जीएसटी डिपार्टमेंट इन्होंने बता दिया। फिर अच्छा आपकी हॉबी क्या है, तो इन्होंने हॉबी दी थी अपनी बुक रीडिंग। दोस्तों हाँ, मैं यहाँ पे एक चीज़ शेयर करना चाहती हूँ कि जैसे ना मैंने दो हॉबी तैयार की थी, मैंने जितने भी मॉक्स दिए थे ना उसमें एक तो मधुबनी पेंटिंग और एक मेरी थी ऑटोबायोग्राफी और बायोग्राफी पढ़ना, है ना। अब वहाँ पे उन लोगों ने जो अपन को फॉर्म दिया था, मतलब उसमें उन्होंने कहा था कि एक हॉबी भर दीजिए, तो मैंने सिर्फ एक ही भरी मधुबनी पेंटिंग। मैंने उनसे पूछा भी सर एक ही भरनी है क्या, तो उन्होंने कहा हाँ, जबकि मेरी दोनों ही हॉबी अच्छी थी, है ना। ये ऑटोबायोग्राफी बायोग्राफी मैंने बहुत सारी पढ़ रखी थी और मैं चाह रही थी कि इनसे दोनों से क्वेश्चन बने, लेकिन उन लोगों ने मुझे भरने नहीं दिया या फिर शायद मैंने भी झिझक के मारे अच्छे से उनसे पूछ नहीं पाई। लेकिन मुझे ऐसे लग रहा है कि दोनों भर सकते हैं अपन, है ना। तो अगर आप लोग जा रहे हो और आप लोगों ने दो हॉबी तैयार करी है, दोनों अच्छे से तैयार है, तो प्लीज़ आप दोनों भरिएगा, क्योंकि मुझे अभी तक दुख है कि मैं ये वाली हॉबी बता नहीं पाई अपनी बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी। शायद मैं ये बताती तो मुझसे और पाँच छः क्वेश्चन इनसे बनते, क्योंकि मनोज जी के क्वेश्चन देख के मुझे इतना अच्छा लगा कि यार मैं बताती तो मेरे भी सेम ही क्वेश्चन थे, क्योंकि मॉक्स में मुझे ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जा रहे थे जो मनोज जी से पूछे गए ना, सेम वैसे ही क्वेश्चन मुझसे भी पूछे जा रहे थे। तो मैं भी चाह रही थी मेरे से क्वेश्चन बने, लेकिन मैंने गलती कर दी। बट आप लोग नहीं करना, अगर आपके दो हैं तो आप दो भर देना।
कोमा लगा के कुछ नहीं कहने वाले वो लोग, ठीक है। तो इन्होंने बुक रीडिंग अपनी हॉबी बताई, तो उन्होंने पूछा कि अच्छा यहाँ आने से पहले लास्ट बुक कौन सी पढ़ी है, तो इन्होंने ऐसी, हाँ लास्ट बुक का नाम भी आप ऐसी बताइएगा जो उन्होंने सुनी ना हो, क्योंकि जब वो लोग अपन क्या करते हैं, मैंने एक दो मॉक्स में गांधी जी की बताई सत्य के साथ मेरे प्रयोग, वो बहुत ज़्यादा उनकी पढ़ी हुई भी होती है, सुनी हुई भी होती है, उसमें से फिर अपन को बहुत ज़्यादा डीप पूछ लिया था। गांधी जी का तो कभी नाम ही मत लेना। इन्होंने बताई द अल्केमिस्ट बुक बताई, तो ये तो मेरी भी, मुझे भी बुक्स का बहुत चाव है, लेकिन ये नहीं सुनी हुई है, तो ये इन्होंने बताई और बहुत ही अच्छा किया। तो फिर बस इनसे सिंपल सा क्वेश्चन, क्या सीखा है आपने इस बुक से, तो इन्होंने बताया follow your dreams and concept of universal language, ये इन्होंने बता दिया। अब उनको पता ही नहीं है असलियत में बुक में है क्या, तो वो क्या पूछ सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। अच्छा इस बुक में जो कहानी का अंत है वो बताओ, तो इन्होंने बता दिया। वास्तव में ये बुक उनकी पढ़ी हुई ही नहीं होगी, है ना, जहाँ तक मैं समझती हूँ, क्योंकि मतलब ऐसी बुक बतानी चाहिए जो उनकी पढ़ी हुई ना हो। फिर मेंबर फर्स्ट ने पूछा, ये सेम क्वेश्चन दोस्तों मुझसे भी पूछे जाते हैं, जिनकी भी बुक रीडिंग है ना, ये सेम पूछे जाएंगे कि लास्ट बुक कौन सी पढ़ी है, अच्छा कौन कौन सी बुक आपने पढ़ी है, इस बुक से आपने क्या सीखा है, इस बुक में क्या बोला गया है, है ना, ये सब। फिर मेंबर फर्स्ट ने पूछा अल्केमिस्ट के अलावा कौन कौन सी बुक पढ़ी है, तो इन्होंने फिर नाम गिनाना शुरू किया, रॉबिन शर्मा की the monk who sold his Ferrari, Nilotpal, Nilotpal Mrinal के द डार्क हॉर्स, अनुराग पाठक की आईपीएस, मनोज शर्मा की जीवन पर लिखी ट्वेल्थ फेल, चेतन भगत की चेतन भगत की, और फिर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की और स्वामी विवेकानंद जी की। अब यहाँ तो मनोज जी की हॉबी और मेरी हॉबी मुझे बिल्कुल सेम लग रही है। आ, मेरे मॉक आप देखोगे शायद अभी तो, हाँ पता नहीं वो पब्लिश होंगे नहीं होंगे, अगर बाद में कभी पब्लिश हुए तो मैंने ये सारी बुक्स बताई है। इसमें से मेरी एक ये नहीं पढ़ी हुई, the monk who sold his Ferrari, ये मेरी नहीं पढ़ी हुई है। नीलोत्पल मृणाल के मैं अभी लेटेस्ट इंटरव्यू देने से पहले मैंने ये पढ़ी थी। और अनुराग पाठक जी की तो ट्वेल्थ फेल जो मनोज कुमार पर, मनोज शर्मा पर लिखी हुई है, मेरी इतनी फेवरेट है कि मैं इंटरव्यू के पहले दिन इस बुक को मतलब तीन बार मैंने इसका लास्ट chapter है वो इंटरव्यू जिसमें मनोज शर्मा इंटरव्यू देते हैं, और वो इंटरव्यू देने से पहले जैसे वो इंटरव्यू रूम के बाहर बैठे हैं और बाहर बैठे बैठे बहुत घबराहट हो रही है, आंखें बंद करके वो अपनी मतलब आंखें बंद करते हैं और अपनी पूरी जीवनी याद करने लगते हैं कि मैंने कहाँ कहाँ से कैसे कैसे संघर्ष किया। और सच मानो दोस्तों कि जैसे इंटरव्यू का पहला दिन था ना फोर्टीन अप्रैल, तो मैं भी ऐसा लाइब्रेरी में बैठे बैठे पढ़ रही थी, बट बिल्कुल मन नहीं लग रहा था। तो मैं बार बार मनोज कुमार को पढ़ती हूँ, सुनती हूँ, है ना, तो मैं ये मैं भी सेम यही कर रही थी कि आंखें बंद कर ली और अपनी सारी संघर्ष की कहानी जैसे हम कितने धक्के खा खा के यहाँ तक पहुँचे हैं वो याद करी। तो मतलब ये जो बुक है ना, अगर किसी के पास है तो आप लोग प्लीज़ इसे पढ़िएगा क्योंकि इतनी प्रेरणा देती है, मुझे तो बहुत पसंद है। और डा, डार्क हॉर्स भी बहुत शानदार है, लेकिन डार्क हॉर्स मतलब एक स्टोरी जैसी उन्होंने लिखी है, वो मतलब रियल करेक्टर नहीं है, संतोष जो उसमें है, लेकिन ये तो रियल करेक्टर है। मनोज को, मनोज शर्मा को तो आप यूट्यूब पे भी देख सकते हो, अभी वो महाराष्ट्र कैडर में आईपीएस है। तो दोस्तों इतनी शानदार बुक है, मैं आप लोगों के साथ ये शेयर ही करने वाली थी। मैं सोच रही थी कि इसका ऑडियो सुनाऊँ मैं आपको, क्योंकि मतलब मुझे नहीं पता, मेरे शायद इस पे ऑडियो पे कॉपीराइट का इशू आ सकता है, मुझे नहीं पता बुक सुनाने पे कॉपीराइट होता है क्या, पर अभी मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं है तो अगर कॉपीराइट का इशू आया तो बाद में हटा दूँगी, बट मैं ये बुक आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। बहुत ही शानदार बुक है, किसी ने भी नहीं पढ़ी और जो इन सब की तैयारी कर रहा है, जिसने बहुत संघर्ष किया है, वो ज़रूर पढ़ना, बहुत ही अच्छी है। चलो आगे चलते हैं। चेतन भगत मैंने भी बहुत पढ़ा और एपीजे अब्दुल कलाम की तो मैंने आपको लाइंस भी सुनाई थी, वो मैंने भी बहुत पढ़ी। और स्वामी विवेकानंद जी की जीवनी मैंने पढ़ने की कोशिश की है, बट बहुत हार्ड है उनकी लैंग्वेज, हमें सब मैं आधी पढ़ के छोड़ देती हूँ, मुझे नहीं समझ में आता है। तो यहाँ हमारी हॉबी सेम सी है। चलो आगे चलते हैं। फिर इनसे पूछा गया कि आप एन I T expert हैं तो आपको लगता नहीं है कि आप अपनी एक्सपर्टाइज के साथ वर्तमान जॉब में रहकर अन्याय कर रहे हैं? तो इन्होंने आंसर दिया कि नहीं। मैं उत्तर देते हुए उन्होंने बताया कि वर्तमान में मैं जिस विभाग में कार्यरत हूँ वहाँ सारा काम IT से ही होता है, जीएसटी टैक्सेशन सिस्टम और पूरा टेक्नोलॉजी ड्राइवन है, ड्रिवन है। तो फिर उनसे पूछा गया, पर आप तो यहाँ सबसे निचले स्तर के कर्मचारी हैं, आप जीएसटी के सॉफ्टवेयर में कोई बदलाव थोड़ी ना कर सकते हैं। तो इन्होंने बहुत ही अच्छा जवाब दिया। मैंने जवाब दिया कि सर जीएसटी सॉफ्टवेयर में तो मैं बदलाव नहीं कर सकता हूँ, परंतु टेक्निकल प्रॉब्लम आने पर उसे अच्छे से एड्रेस कर सकता हूँ और ग्रीवेंस डालते समय टेक्निकल टर्म के साथ अच्छे से कोऑर्डिनेट कर सकता हूँ। तो कितना अच्छा जवाब दिया कि इन्होंने कि सर प्रॉब्लम्स तो मैं ही लेता हूँ, चाहे सॉफ्टवेयर नहीं बना सकता हूँ, लेकिन उनकी जो प्रॉब्लम्स है, ग्रीवेंस है, वो सब मैं संभालता हूँ। तो बहुत ही सही जवाब इन्होंने दिया। फिर इनसे पूछा गया कि आपकी प्रोफेशनल स्किल्स में कोई प्रत्यक्ष फ़ायदा मिलता तो नहीं दिख रहा है आपके विभाग में। तो फिर इन्होंने जवाब दिया कि सर मैंने राजस्थान, जो कि राजस्थान गवर्नमेंट का सरकारी विभागों के लिए डायरेक्टरेट सर्वर है, का उदाहरण देते हुए बताया कि कई बार कनेक्टिविटी इश्यू होता है तो उसे रिजॉल्व करने में मदद करी है बिना किसी टेक्निकल असिस्टेंट का इंतज़ार करे। कंप्यूटर पर जो ऑपरेटिंग सिस्टम पुराने हो गए हैं उन्हें अपग्रेड करने में मदद मिली है। आप अपनी मतलब प्रतिभा का यूज, प्रोफेशनल स्किल का यूज किसी भी तरह से कर सकते हो, मदद चाहे छोटी हो या बड़ी, मदद मदद ही होती है, है ना। तो ये इनका बहुत ही अच्छा आंसर लगा। फिर आगे इनसे पूछा गया, आपके ऑफिस में जो फाइल्स हैं उन फाइल्स को आपको मैनेज करना होता है, तो उसके लिए आप किसी फ़ाइल ट्रैकिंग सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हो क्या? तो मैंने इस बार मैंने इस बार भी नहीं में उत्तर दिया और बताया कि सर जीएसटी सिस्टम ही पूरा पेपरलेस है तो इतनी फाइल्स होती ही नहीं है और वैट की पुरानी फाइल्स हैं, उन्हें मैनेज करने के लिए एमएस एक्सेल और अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में एक स्प्रेडशीट बना रखी है। बिल्कुल अभी तो ज़रूरत ही नहीं है ना फाइल सिस्टम की, तो इन्होंने ऐसे बोल दिया। मतलब ये इनके जॉब से रिलेटेड क्वेश्चन इनसे पूछ रहे हैं जिनको ये बहुत ही अच्छे से हैंडल कर रहे हैं। तो आप वर्तमान जॉब में जिस सॉफ्टवेयर पर काम करते हो, तो मैंने एम एस वर्ड, किस सॉफ्टवेयर पर काम करते हो, तो एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल का नाम इन्होंने ले दिया। नहीं कोई राजस्थान सरकार का सॉफ्टवेयर काम में नहीं लेते हो क्या? तो इन्होंने फिर बताया कि मैंने एस एस ओ पोर्टल बताते हुए विभाग में के पोर्टल राज विस्टा और एक अन्य ई ग्रास का उल्लेख कर दिया। मतलब उनको हर फील्ड की जानकारी होती है। देखो कितना डीप में जाके इनसे पूछ रहे हैं। फिर राज विस्टा तो ठीक है, पर आपने राजकैट के बारे में सुना है क्या? मैंने कहा हाँ जी सर। तो फिर पूछा क्या होता है राजकैट? तो उन्होंने बताया राजकैट के माध्यम से राजस्थान के सभी सरकारी विभागों के कर्मचारियों अधिकारियों की सर्विस डिटेल को ऑनलाइन करने का प्रयास किया जा रहा है और कुछ विभागों में तो लीव सैंक्शन करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जा रहा है। मतलब इनको अपने विभाग की बहुत अच्छी जानकारी है। आप अपने एम्प्लॉय डिटेल्स राज कैट से निकाल सकते हैं क्या? तो मैंने कहा सर राजकैट के लिए संस्थापन शाखा का का प्राधिकारी प्रभारी अधिकृत होता है, मैं अपने एम्प्लॉय डिटेल्स पे मैनेजर पर जाकर आसानी से निकाल सकता हूँ। अच्छा आपने एनआईसी के बारे में सुना है क्या? तो इन्होंने कहा हाँ जी सर सुना है। तो क्या होता है एनआईसी? तो पहले मैंने नेशनल इंफॉर्मेशन कॉरपोरेशन बताया, फिर उन्होंने कहा कॉपरेशन होता है या कुछ और होता है। थोड़ा सोचने के बाद मुझे याद आया और उन्होंने कहा sorry sir national information information क्या बोला इन्होंने, जो भी यहाँ पे लिखा हुआ आप देख लीजिएगा, ये होता है। फिर इन्होंने बोला कि अच्छा ये मुझे यहाँ पे थोड़ी सी लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही, हेड लोकेटर पूछा है या कुछ इनके मतलब टेक्निकल टर्म्स ही हैं, कहाँ है, अच्छा हेडक्वार्टर कहाँ है इसका ये पूछा है। फिर इन्होंने कहा कि न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। फिर दोस्तों इतने सारे तो मेंबर फर्स्ट ने और मंजू मैडम ने ही पूछ लिए। फिर मेंबर सेकंड का नंबर आता है, उन्होंने पूछा अच्छा आप जीएसटी में काम करते हो? तो उन्होंने कहा हाँ जी सर, जीएसटी स्टैंड्स फॉर, तो इन्होंने कहा गुड्स एंड सर्विस टैक्स। फिर बोला कब लागू हुआ? तो 1 जुलाई 2017 को। पहले से एक्साइटिंग टैक्स टैक्सेशन सिस्टम को छोड़कर जीएसटी लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो इन्होंने फिर बता दिया कि मैंने कैस्केडिंग इफेक्ट, दोहरा करारोपण समझाते हुए जीएसटी लगने से होने वाले तीन चार फायदे गिना दिए। जीएसटी आने पर राज्यों और केंद्र के बीच करों का बंटवारा कैसे होता है इनसे पूछा गया। तो इन्होंने फिर जैसे जीएसटी में ये काम करते हैं तो ऑब्वियसली इससे तो इनसे डीप से पूछा ही जाना था, तो फिर इन्होंने अच्छे से बताया कि सर मैंने सीजीएसटी और एसजीएसटी के बारे में एक्सप्लेन किया और 18 परसेंट टैक्स स्लैब का एग्जांपल देते हुए बताया कि इसमें 9 परसेंट सी जी एस टी होता है और 9 परसेंट एस जी एस टी लगेगी और आईजीएसटी केंद्र सरकार कलेक्ट करके राज्यों को उसका शेयर दे देगी। तो है ना सी जी एस टी और एस जी एस टी का तो नाइन नौ नौ परसेंट का बंटवारा हो जाएगा। जो I D I G S T होता है वो केंद्र सरकार कलेक्ट करती है और राज्यों को शेयर कर देगी। ये इन्होंने अच्छे से समझा दिया। फिर इसके अलावा जीएसटी काउंसिल का भी गठन किया गया और इसके लिए जीएसटी कंपनसेशन दे के वह निर्धारण करती है। साथ ही अन्य सभी प्रकार की प्राप्तियों के बंटवारे के लिए संविधान में वित्त आयोग का प्रावधान भी है। मतलब एक आंसर में उन्होंने सब कुछ बता दिया, वित्त आयोग से लेकर जीएसटी बंटवारे से लेकर आईजीएसटी से लेकर जीएसटी काउंसिल तक सब कुछ बता दिया। ये होती है आंसर देने की टेक्निक, सब में तो नहीं होती भाई। आपका इंटरव्यू तो बड़ा शानदार लग रहा है। कोरोना इतना ज़्यादा फैल रहा है इन दिनों, तो आपको लगता है कि वैक्सीनेशन इसे फैलने से रोकने का प्रभावी कदम होगा? तो मैंने हाँ में उत्तर दिया। पर कई जगह तो देखने में आया है कि वैक्सीन की दोनों डोज लगने के बाद भी लोग संक्रमित हो रहे हैं और मर भी रहे हैं, और कुछ केसेस में ऐसा क्यों? तो इन्होंने कहा, मैंने कहा सर किसी भी वैक्सीन की इफ़िशियंसी रेट, प्रभाविकता दर हंड्रेड परसेंट नहीं है। यह संभव है कि वैक्सीन दोनों डोज लगने के बाद संक्रमित होने वाले लोगों में एंटीबॉडीज़ का निर्माण कम हुआ हो या फिर हुआ ही नहीं हो। यह हर व्यक्ति के इम्यूनिटी सिस्टम, रोग प्रतिरोधक तंत्र पर निर्भर करता है, ये उन्होंने बोला। तो अच्छा यह बताओ कि वैक्सीन निर्माण कैसे होता है? तो फिर उन्होंने तो मैंने बताया, कोविशील्ड का एग्जांपल देते हुए उन्होंने बताया कि इस वैक्सीन में एडिनो नाम का एक वायरस जीनोम स्ट्रक्चर बदलकर उसके बाहरी आवरण पर कोरोना वायरस की तरह प्रोटीन स्पाइक का निर्माण किया गया है। यह वायरस चिंपैंजी और बंदरों में हल्के बुखार और फ्लू के लिए जिम्मेदार होता है तथा संरचना में कोरोना वायरस से काफ़ी मिलता जुलता है। तो मुझे एक यही चीज़ नहीं आती थी, मुझे बहुत डर लगता था कि मुझसे ये नहीं पूछ ले कि वैक्सीन बनती कैसे है, क्योंकि अलग अलग टेक्निक है ना, मुझे याद ही नहीं होती थी। लेकिन इनको देखिए अपने विभाग का भी याद है और ये भी कितने अच्छे से याद है। और मेंबर भी देखिए हर फील्ड का पूछ रहे हैं उनसे। स्पुतनिक वी नाम की वैक्सीन इन दिनों चर्चा में है, या बाकी वैक्सीन से ज़्यादा प्रभावी है क्या? तो इन्होंने हाँ में उत्तर दिया। तो इन्होंने फिर मेंबर ने पूछा ऐसा क्यों? तो मैंने बताया कि सर स्पुतनिक की प्रभाविकता दर 91% है और बाकी वैक्सीन की तुलना में यह जल्दी असर करती है। तो अच्छा कोविशील्ड का दूसरा नाम क्या है? तो पहले मैंने फाइज़र बोला, गलती से मंजू मैडम ने इंटरप्ट किया और बोला क्या फाइज़र है? तो मुझे याद आया तो मैंने कहा नहीं मैम, एक्स ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका नाम बताया और वो लोग हंसने लगे। ये सेम घटना मेरे साथ भी हुई थी। मैंने क्या किया था, ये जो अभी भी मुझे उसका नाम, हाँ पराली जलाते हैं ना किसान, तो मुझे पॉल्यूशन वाला पूछ रहे थे, तो मैंने कहा कि मैम किसानों के पराली जलाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। मैम नहीं सर पूछ रहे थे, तो मैंने पराली की जगह, अब वो इतनी सारी योजनाएँ पढ़ के गए थे तो मुझे चिराली याद आ गया है ना, तो मैंने कहा चिराली जलाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। तो मंजू मैडम बीच में इंटरप्ट करती है क्या चिराली? तो मैंने एक बार को सोचा, मैंने कहा नहीं मैडम पराली। फिर वो लोग हंसने लग गए, बोले हाँ जी पराली, चिराली नहीं। मैंने कहा हाँ मैम सॉरी, चिराली तो योजना है। तो ऐसे ही सेम इनके साथ भी। और मंजू मैम बीच में वैसे बोल देती है और हंसने भी लगती है, मतलब ज्ञान तो उनको भी बहुत है, ऐसे वैसे नहीं है अपन समझें कि उनको इस फील्ड का ज्ञान नहीं होगा, उनको बहुत अच्छा ज्ञान है।
फिर उनसे अगला पूछा गया स्पुतनिक वी और कोविशील्ड बनाने में क्या अंतर है, तो इन्होंने R N A D N A technology वगैरह बता दी। फिर मेंबर थर्ड ने पूछा आपने थोड़ी देर पहले वन टैक्स वन नेशन बोला, तो इन्होंने कहा हाँ जी सर। तो फिर इनसे बोला गया कि ये आजकल वन नेशन वन कार्ड और one nation one election one nation one tax बहुत चल रहे हैं, तो आपको लगता नहीं है कि इससे भारत की डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी प्रभावित होगी? तो इन्होंने कहा कि मैंने नाम में उत्तर देते हुए पहले वन नेशन वन कार्ड की वकालत करते हुए कहा कि सर इस व्यवस्था से तो प्रवासी मजदूरों को काफ़ी लाभ होगा जो अपने होम स्टेट से बाहर लंबे समय से प्रवास करते हैं, इससे ये लोग खाद्यान्न सुरक्षा का लाभ ले सकेंगे। ये तो इन्होंने वन नेशन वन इलेक्शन के बता दी कि सर ये तो इसलिए ज़रूरी है। फिर इन्होंने बोला कि वन नेशन वन टैक्स की बात करते हुए मैंने राजस्थान और हरियाणा बॉर्डर पर हो रही पेट्रोल डीजल चोरी का उल्लेख करते हुए बताया कि सर पेट्रोलियम प्रोडक्ट जीएसटी में ना होकर वैट में होने की वजह से दोनों स्टेट्स में टैक्स डिफरेंस होने के कारण यह घटनाएँ वहाँ पे आम हो गई है। मतलब इधर जैसे मान लो राजस्थान में टैक्स ज़्यादा है तो राजस्थान में पेट्रोल डीजल महँगा हो जाएगा क्योंकि ये वैट के अंतर्गत आता है, जीएसटी में नहीं आता ना। और उधर में मान लो सस्ता हो, है ना, तो सस ऑब्वियस सी बात है कि उधर से इधर चोरी की जाएगी बॉर्डर वाले इलाकों में, है ना। तो ये इन्होंने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे दिया। तो अगर जीएसटी से हर जगह प्रभावी ढंग से लागू होता है तो इन घटनाओं पे अंकुश लगाया जा सकता है। तो शानदार आंसर इन्होंने दिया है। तो आपने एक शब्द कनेक्टिविटी का तीन चार बार प्रयोग किया है, आपको लगता नहीं है कि आजकल नेटवर्क प्रॉब्लम और कॉल ड्रॉपिंग जैसी समस्याएँ बढ़ गई हैं, इसकी वजह क्या है? तो इन्होंने कहा, मैंने कहा सर कोई भी नेटवर्क बैंडविड्थ का अनुसरण करता है, जैसे जैसे यूज़र्स बढ़ेंगे नेटवर्क पर तो बैंडविड्थ का ज़्यादा असर, ज़्यादा प्रयोग होगा और कॉन्गेशन की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी, मतलब भीड़ बढ़ जाएगी किसी भी नेटवर्क पे जैसे जैसे उसके उपभोक्ता बढ़ेंगे और नेटवर्क प्रॉब्लम होगी ही। तो इस समस्या का कोई समाधान हो सकता है क्या? तो इन्होंने कहा जी सर, ऑप्टिकल फाइबर का देशव्यापी जाल इस समस्या का एक समाधान हो सकता है, इससे नेटवर्क पर मौजूद यूज़र्स को ज़्यादा बैंडविड्थ मिल पाएगी और कॉन्गेशन की समस्या भी नहीं होगी। डिजिटल डिवाइडेड क्या होता है? तो अब इसका आंसर इन्हें बहुत अच्छे से नहीं आ रहा था, मुझे इसका एग्जैक्ट आंसर नहीं पता था, लेकिन इन्होंने जो आंसर दिया है वो भी एकदम करेक्ट है। तो मैंने कहा कि सर जितना मैं इस टर्म को समझ पा रहा हूँ उसका मतलब यह है कि जहाँ कनेक्टिविटी अच्छी है उन क्षेत्रों में लोग टेक्निकली एडवांस्ड हैं और इसका सीधा प्रभाव उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ पे देखने को मिलता है, क्योंकि आजकल कमोबेश प्रत्येक व्यक्ति टेक्नोलॉजी के काम में टेक्नोलॉजी का दखल है। वहीं जिन क्षेत्रों में कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है वो लोग टेक्निकली एडवांस नहीं हो पाए और इसका असर उनकी इकोनॉमिक प्रोग्रेस पे बहुत देखने को मिलता है।
तो बिल्कुल सही बात है, इन्होंने ऐसा ही बोला कि सर मुझे एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन जो लोग कनेक्टिविटी में मतलब डिजिटल कनेक्टिविटी में आगे हैं वो लोग मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ में भी आगे हैं, क्योंकि हर जगह टेक्नोलॉजी यूज हो रही है और जो इस क्षेत्र में पीछे हैं उनकी इकोनॉमिक प्रोग्रेस भी पीछे। इसे ही तो बोलते हैं डे, डेमोग्राफिक डिविड, मतलब ये ये जो बोलते हैं डिजिटल डिवाइडेड, है ना, कि कुछ लोगों के पास तो इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी के ऑप्टिकल फाइबर और पता नहीं कौन कौन से four G five G use कर रहे हैं, कुछ लोगों के पास स्मार्टफोन ही नहीं है, है ना, स्मार्टफोन तो छोड़ो बिजली तक नहीं है, तो उनके लिए कहाँ से मतलब टेक्नोलॉजी या डिजिटल डिवाइडेशन हो गया ना। फिर वो पुअर कनेक्टिव वाले क्षेत्रों में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए क्या प्रयास किए जा सकते हैं, तो इन्होंने फिर बताया कि सर मैंने गूगल के एक प्रोजेक्ट के बारे में बताया जिसमें हाई एल्टीट्यूड पर बलून के माध्यम से कनेक्टिविटी पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है और जहां टावर नहीं लगाए जा सकते। एक तो गूगल प्रोजेक्ट बता दिया और दूसरा एग्जांपल इंडियन रेलवे के रेलवे प्रोजेक्ट का दिया जिसमें भारत में रेलवे स्टेशन को वाईफाई युक्त किया जा रहा है। तो मतलब इनका प्रेजेंस ऑफ माइंड देखिए, हर क्वेश्चन के लिए इनको एग्जाम्पल याद आ रहे हैं। तो मुझे तो लगता है शानदार वाला इंटरव्यू हुआ है इनका। आप एक बुक लवर हैं तो लिट फेस्ट के बारे में सुना ही होगा, तो इन्होंने कहा हाँ जी सर सुना है। तो पूछा क्या होता है, मैंने बताया सर इसका मतलब होता है लिटरेचर फेस्टिवल, जिसमें देश विदेश में जाने वाली हस्तियाँ, विचारक, लेखक एकत्रित होते हैं, विचार संगोष्ठियाँ होती हैं और किताबों का एग्जीबिशन होता है। मेरे जैसे पुस्तक प्रेमी वहाँ जाकर मनचाही किताबों का कलेक्शन कर सकते हैं और एक प्रकार का यह साहित्यिक समागम है। तो ये इन्होंने बता दिया। कोई भी लिटरे कोई बड़ा लिटरेचर फेस्टिवल सुना है, तो इन्होंने कहा जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल होता है। तो आपने अपनी ग्रेजुएशन जयपुर से की है तो कभी गए हो, तो इन्होंने कहा नहीं सर मैं व्यस्तता के कारण वहाँ नहीं जा पाया हूँ, तो निकट भविष्य में इसका आयोजन होगा तो मैं निश्चित तौर पर जाऊंगा। तो फिर इनसे पूछा गया जयपुर में कौन सी जगह पे इसका आयोजन होता है, तो वो उनको आया नहीं, तो उन्होंने कहा सर डिग्गी पैलेस में होता है। फिर मंजू शर्मा वापस से पूछते हैं अच्छा हनुमानगढ़ से हो तो बताइए हनुमानगढ़ में क्या फेमस है, तो उन्होंने कहा मैडम नहरों के लिए फेमस है। अच्छा कौन सी नहर, तो उन्होंने कहा इंदिरा गांधी नहर। और क्यों फेमस है हनुमानगढ़, तो उन्होंने कहा धार्मिक पर्यटन के लिए भारत का एक बड़ा पशु मेला गोगा मेड़ी में भरता है, सांप्रदायिक सद्भाव का प्रतीक है। फिर भी जवाब से वो संतुष्ट नहीं हुए, और बताओ क्यों फेमस है, तो इन्होंने कहा सर भटनेर कालीबंगा का जिक्र किया। आर्थिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो हनुमानगढ़ खेल सामान निर्माण के लिए और शीशम फर्नीचर के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी उन्होंने बता दिया। तो आपने फिर उन्होंने बोला आपने राजस्थान के बारे में पढ़ा होगा या जानते होंगे, तो इन्होंने कहा हाँ जी सर। तो यह बताओ अरावली पर्वतमाला राजस्थान की जलवायु को किस प्रकार से प्रभावित करती है, तो इन्होंने बताया मैडम ग्रीष्मकाल में ग्रीष्म ऋतु में होने वाली बारिश दक्षिणी पश्चिमी मानसून के कारण ही होती है और राजस्थान में अरावली पर्वतमाला के समानांतर चलता है, जिसके कारण अरावली से टकराकर यह रुक जाती है। वहीं और इसके पश्चिम में स्थित जिले जैसे कि हनुमानगढ़, बीकानेर, गंगानगर, चूरू में कम वर्षा होती है। यही कारण है कि यहाँ नहरों से सिंचाई ज़्यादा होती है। तो ये आंसर भी उन्होंने अच्छा मैनेज कर लिया। फिर इनसे पूछा गया गीतांजलि राव कौन है, तो ये मुझे नहीं पता था। मैंने पोल पोलिट्री मैंने मतलब पोलाइटली इन्होंने मना कर दिया। इस पर उन्होंने हिंट दिया कि इन्हें अवार्ड मिला है कोई, पर मुझे नहीं पता था, तो इनको इन्होंने मना कर दिया, है ना। फिर एक और इनसे पूछा गया उदास हाथी क्या है, तो इन्होंने कहा कि sorry madam I never heard this term, मतलब अबाउट दैट. तो हंसकर कहा तुम तो किताबें पढ़ती हो ना, तुम्हें पता होना चाहिए। फिर इन्होंने कहा कि इस पर मैंने कहा कि मैम जॉब की व्यस्तता के कारण मैं अपनी प्रिपरेशन के कारण हॉबी को ज़्यादा टाइम नहीं दे पाया। इस पर मैडम ने हंसकर कहा कोई बात नहीं, थोड़े समय हॉबी तो वैसे भी थोड़े समय करने वाला ही काम है। फिर उनका थैंक यू बेटा, आप जा सकते हो। तो बहुत ही शानदार इंटरव्यू, शानदार एक्सपीरियंस था। Thank you Manoj Choudhary ji, आपने मतलब इतना अच्छा मतलब इतना बड़ा सारा पीडीएफ मुझे बनाकर भेजा, तो थैंक यू सो मच. बहुत ही अच्छा इंटरव्यू था। आपके मतलब उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं हम लोग सब देते हैं। और आप लोगों में से भी किसी का इंटरव्यू हुआ है, वीडियो से मदद मिली है, या फिर आप अपने चैनल पे शेयर करना चाहते हैं हमारे परिवार के साथ में, तो प्लीज़ अपना वीडियो शेयर कर दीजिए, मेरे जीमेल पे शेयर कर दीजिए, या फिर नीचे मैसेज लिख दीजिए, मैं आपको जीमेल दे दूँगी अपना एड्रेस, उस पर शेयर कर दीजिए। तो आप और मनोज जी का इंटरव्यू कैसा लगा आप सबको नीचे कमेंट को करके ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.